हैं विजनिस इन्वायरमेंट क्या है इसके बारे में जानेंगे इसका ध्यन करेंगे सिर्बतं सांवासे क्या है सुख्ष्य ईवbell क्या है इसका अरथ क्या है वहीं विजएक छेत्र में वाथावर्त का है और के ब्यावसाइक बातवर्ण की जो तत्व हैं सुक्षम वातवर्ण एवं बाह वातवर्ण इनके प्रमुख विंदु कौन-कौन से हैं इनके बारे में हम बिस्तार्थ से अध्यन करेंगे तो चलिए हम जानते हैं कि ब्यावसाइक बातवर्ण क्या कहलाता है एक ब्यवसाइक उपक्रम समाज का अंग होता है और ब्यवसाइक उपक्रम की नीती तथा ब्यवसाइक वातावरण में दोनों में खनिष्ट संबंद होता है तो यहांपर किसी भी देश की ब्यावसाई गतिविदियां उस देश के आर्थिक, सामाजिक, राजनेतिक एवं सामाजिक वातावरण को काफी सीमा तक प्रभावित करता है सामाने रूप से ब्यावसाई और इसके वातावरण एक दूसरे से संबद दोता है एक ब्योसाई को अपने ब्योसाई का संचालन देश की इस्थिती परिस्थिती को ध्यान में रखकर ब्योसाई करना होता है चुकि बर्तमान में ब्योसाई का संचालन काफी जटिल हो गया वो बर्तमान राजनेतिक सरकारी नियंबा कानून से प्रवहवित होता है अता इन पर वह सहाइक बातवर्ण क्या épisode प्रकार कि की सबी मखटनाओं के समुवरा होता है तता उससे प्रभावित न न a virus सी ऑप तनाओं गंतुद है जो इसके चारो वर बिद्यमान है तथा उसको प्रभावित करता है तो एक उक्रम की ब्योसाईक नीतिएं दो प्रकार्ट के तथों से प्रभावित होती है एक आंतरिक तथों दूसरा बाहरी तथों आंत्रिक तत्तों पर उपक्रम का नियंत्रण होता है इन तत्तों को उपक्रम बातवर्ण के अन्पूल परिवर्तित कर सकता है जबकि बाय या बाहरी तत्तों अनियंत्रित होते हैं क्योंकि ये बड़ी सीमा तक उपक्रम के नियंत्रण से बाहर होते हैं आंत्रिक तत्तों में उपक्रम के अनुसंधान विकास, तक्निकी छमता बढ़ाना, वित्पी छमता को बढ़ाना, विप्लन छमता और परिल्चालन छमता आधी आते हैं। तो इन तत्तों में यदी कोई नेंत्रन हैं तो वो आफसानी से करना हैं तो उपक्रम के संचालक के द भोगोलिक तथा सामाजिक परिस्तियां समलित हैं जो कि एक व्यवसाइग के लिए ये परिस्तियां अनियंत्रित होती है तो यहां पर हमने जाना कि व्यवसाइग बातावरों का अर्थ क्या है इसकी परिभासा और एक व्यवसाइग बातावरों जो है दो प्रकार के तत्तों को प्रत्रोनर को से प्रभावेत होता है एकांत्रिक तट्त्व और तुछ भारी तत्त है कि यहांँ देखेंगे कि ए ब्युज्लाइक बातां ब क्र Basak प्रवंध का ब्युद्रा का निर्वार को रहता है तो भास्तों में शायरों को खोजना व्योअसाय की कि वातावरण है दूसरा बिंदू है नीति निर्मार एक देश के बैसाइक बातावर चेहन कर उपक्रम की अपनी विस्द भ्यू रचना एवं दीर्ग कालीन नीतियां बनाई जा सकते हैं तीछरा है गत्यात्मक नजरिया परिवर्तित बातावरण का ज्यान होने पर उपक्रम के प्रवंद का नजरिया गत्यात्मक हो जाता है यह परिवर्तित परिश्टियों के संदर्म में नीती निर्माल के करने के योग हो जाता है चोथा बिंदू है परिवर्तनों का ज्यान बातावरण चुकी सदेव परिवर्तन सील होता है जिसे उब्भुकताओं की रूची भैसन आदत विविन्य तक्नीकी उत्पात का रंग रूप अधिये सभी परिवर्तित होता रहता है इन सब की जानकारी ब्योसाइक बातावरण में होने वाले परिवर्तनों का व्यान प्राप्त हो जाता है फिर प्रतिसपर्दी व्यूरचना इसके अंतरगर जो है व्योसाइक बातावरण उपक्रम को अपने प्रतिसपर्दियों की व्यूरचनाओं का अध्यन कर शोधियों के बनाता है और इसी हदार पर प्रबंद इन व्यू रचनाओं या चनोतियों का सामना करने के लिए प्रभावकारी रूपसे अपने को तैयारी कर लेता है। फिर अंते में योजना बनाने में साहयक, ब्यवसायक वातावरण के माध्यम से अनेक जानकारियां प्राप्त हो जाती हैं। सिति परिस्टियों की जैनकारी प्रॉक्त हो जाती है जो कि इसको अपने उप्ड़म या ब्यावसाcollet की यूजना रूनेि में सहायक सिद्ध होती है। तो यहें हैं ब्यावसाइक भात व्रावस का माहत्तुवत। कि इसके बाद हम जानेंगे कि ब्यावसाहिक बातावर tecnología या तक तो किया होते हैं ? कि तो ब्यावसाहिक बाता ऑरन पर फिर संस्वाद करें को है जो कि आंत्रिक बात अर्ट अर्प होते हैं आंतरिक तक तो जिसमें ब्यावसाई या उद्यमी द्वारा स्वयम नियंतरित किये जा सकते हैं। इनमें सीगर परिवर्तन होता है जो कि ब्यावसाई की नीतियां नियंब योजनाय, उद्देश, लक्ष, उत्पादन प्रणाली, ब्यावसाई के मानव संसादन, संगठन, उसकी संद्रचना, मजदूरी नीतियादी प्रमुखें। चिनक पे ब्यावसाई जो है, अपना कंट्रोल स्वयम कर सकता है। परंतु वहीं दूसरी ओर, बाय तक तो, जो कि ब्यावसाई का बास्विक बातावरन होता है। इन बातावरनों का प्रभाव ब्यावसाई पर पड़ता है। ब्यावसाई की प्रगती, विकास, सिधिलता आदी इनी बातावरनों पर निर्भर करती है अता यहां हम विस्तार से देखेंगे कि ब्यावसायकों बातावरन को दो भागों में बाटा गया है पहला सूक्षम बातावरन और दूसरा ब्यापक बातावरन प्रथम है सूक्षम बातावरन सूक्षम बातावरन में उपक्रम स समीपता रखने वाली वे शक्तिया हैं जो उसके ग्राहक को प्रदान की जाने वाली सेवाओं की छंता को प्रभावविक करती हैं तो जिसमें सरप्रत्रतम है आपूर्थी करता है इसमें वे फर्म या वे व्यक्ति yn जो कम्पनी को कच्चा माल पुर्जे आदी की आपूर्ती करते हैं। जो है बिविन आपूर्ती करताओं से भी संबंद बनाकर रखना पूरता है। अगला बिंदू है ग्राहाग। ग्राहाग बाजार में उब्भुक्ता बाजार, ब्यावसाइक बाजार, पुनेविक्री बाजार, सरकारी बाजार और अंतरराश्टी बाजार सम्मिलित होते हैं। प्रत्यक बाजार का गहनता से अध्यान किया जाए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि भुक्ता बाजार जैसे व्यक्तियों परिवाओं के सम्मिलित कर बनता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ग्राहक बिंदू के अंतरगा जो है सुक्ष्म भातवन के प्रत्यसपरदा। एक ब्यवसायक उप्टम की सफलता इस बात पर निर्वर होती है। कि अपनी प्रत्यसपरदा की तुलना में ग्राहकों को संतोष्ट करने की छमता उसके अंदर कितिनी अधिक है। अर्थाग उसके द्वारे जो ब्यवसाय किया जा रहा है किये जाने ब्यवले ब्यवसाय से उसका ग्राहक कितना संतोष्ट हो रहा है। इसको ध्यान में रखना आवश्यक है। वो अपने ग्राहको जितना अधिक संतोष्ट करेगा उतना ही लाप्राप्त करेगा। अता है उपक्रम को अपनी व्यूरचना बनाते समय प्रमुक प्रतिसपर्दियों के आने एवं बाजार जाने एवं स्वयम के बाजार में टिके रहने और अपनी बस्तों के प्रतिस्थापना तथा बर्तमान प्रतियों की व्यूरचना में हुए परिवर्तनों को ध्यान में रखना आवश्यक होता है अगला बिंदू है जंता एक ब्यवसाइक बातावरण के अंतरगात उपक्रम बिभिन्य प्रकार की जंता से घेरा होता है इसमें जंता का आसाय किसी समू से है जिसका बास्विक एवं संभावित हित अपने उद्देश को प्राफ्त करने के लिए सं जंता बिभिन प्रकार की होती है जैसे बितिजंता मीडिया जंता स्थानी जंता और आंत्रिक जंता तो बिद्दी के संस्तान परवाश को की निवसी तता सामदा संगठन आते वहीं आंतरिक जन्ता जिसमें उपक्रम या स्वंस्था के कर्मेचारी, प्रबंधक, बोर्ड निदेशक आदी आते हैं। ये सभी उपक्रम को आंतरिक रूप से प्रभावित करते हैं। तो ये थे सुक्ष्म बातावरण के अंतरगत आपूर्ती करता, विप्रनमध्यस, ग्राह, प्रितिस्वर्दी और जन्ता। ये कि इस प्रकार से व्यावसाइक बातावरण को प्राभावित करते हैं। इसमें दूसरा तत्तो जो है व्यापक वातावरण। व्यापक वातावरण के तत्तो सुक्ष्म वातावरण के तत्तों से अधिक अनियंत्रित होते हैं। स्थाथतं ये जल्दी केंट्रोल मैं के यह जा सकते हैं इनने स्यूस्था नियंत्रतत सकता इनुमे कमें से प्रमुख राजनेतिक वाटावरं तो एक देश्ट में जो बिद्दिमान राजनेतिक विवस्ता उस देश की विवसार और और नियुद्धार nouve नियंत्र करती राजनेतिक परिस्टियां इस्थिर इमानदार वाकारिकोसल हो यदि देश में राजनेतिक इस्थियां अच्छी नहीं है अस्थिर्ता है आतंकबाब है आस्वान्ति है तो इसका व्यवसायक फर्मों के विकास पर बुरा प्रभाव पड़ता है दूसरा है आर्थिक वातवर्ण या तत्तु एक देश की अर्थ व्यवस्ता की बर्तमान इस्थि एवाम उसका भवेश से एक फर्मिकी रचना को प्रभाविक करता है अर्थात उस देश की आर्थिक रसाएं जैसे वस्तूं और सेवाओं की कीमतों की प्रवर्ति अर्थात कंदि अर्थ विवस्ता के विकौास की यवस्तः आर्थिक संसाधन, आयवा संपत्ति कैस्त्तर उसका भित्र आधी जोह आर्थिक वातवर्ण को प्रभाविक करता है इसके साथ ही एक देश की आर्थिक नीतियां जिनमें मौद्रिक वर राजकोशी नीतियां, ब्यापार नीतियां और द्योविक नीति आधी का ब्यवसाइक निर्णेयों पर भी बड़ा प्रभाव पड़ता है जैसे उदारणी करान की नीति से देश में जहां बाहर की कंपनि का आगमन तेजी से हुआ वहीं लगू एवं कुपी रुद्ध्यों के लिए संकट उपन हो गया तो यहां पर आर्थिक वातावरम जो है किस प्रकार से ब्यावाविक करता है अगला विंदू है सामाजिक वातावरम यह तत्तों एक अर्थविवस्ता का सुरूप राजनेत प्रकार आजनेतदे ब्याविक निर्थारित करती है विक्तियों के खानपान पहनाबा संस्कृति सब्विता भिन्य विन्य उती है अता है फर्म को इन संस्कृतिक पसंदकी के अर्भी वस्तों एवम सिभावग उत्पादन करना चाहिए सामाजिक सांसिक बातावरम के तक्नीकी बातवरण इस बात को प्रभावित करता है कि अर्थ विवस्ता के संसादनों को उत्पाद में परिवर्तन करने के लिए किस प्रकार से प्रयुक्त किया जाता है। तक्नीकी परिवर्तन उत्पादान बीदियों, प्रक्रियाओं एवं बस्तू के निर्माण में कच्चे माल के उपयोग को प्रभाविक करता है। आज आदुनिक समाज तक्नीक अत्यनत महत्मून हो गई है। ये उत्पादक्ता को प्रभाविक करती है। तक्नीकी परिवर्तन ये एक फर्म को उसके व्यावसाय उत्देशों को प्राप्त करने के योग पनाती है। तक्नीकी में तीब्र परिवर्तन भी एक समस्या है क्योंकि उत्पात तेजी से बेकार हो जाती है। हाला कि अर्थव्य वस्ता के सभी चेत्र तक्नीकी परिवर्तन से एक समान प्रभावित नहीं होते हैं। जैसे आटो मोबाइल, सोसिधी उद्द्योग, इलेक्टानिक उद्द्योग ये तक्नीकी रूप से तेजी से प्रभावित होते हैं। तो बही भरनीचर, बस्तुरुद्योग, इनका तक्नीकी परिवर्तन का अधिक प्रभाव नहीं पड़ता है। इस प्रकार से जैन उद्द्योगों पर तक्नीकी परिवर्तन का प्रभाव पड़ता है, उन उपक्रमों को जागरुप रहना पड़ता है। अंदिम मिंदु हैं यहाँ पर बैधानिक वातावरण यतत्तु, केंदर राज या इस्थानी सरकार ब्याव साइक क्रियाओं को प्रभावित करती है। वहीं निजी ब्यावसाय के लिए प्रतिकूल भी साबित होती है। तो सरकार जब बड़ी मात्रा में वस्नों और सिवाव खरीदती हैं, तो निजी ब्यावसाय को बिस्तार के आउसर भी उपलब्द होते हैं। और जब पिछले शेत्रों में सरकार के दोरा उद्योग ब्यावसाय की स्थापना की जाती है, तो उनके दोरा अनेक रियायत भी प्रदान की जाती है। हता है सरकारी नीतियां में परिवर्तन ब्यावसाय के आउसरों पर प्रभाव डालते हैं। तो इस प्रकार से यहां हमने देखा कि ब्योसाइक बातावरण को सूखशू तत्तो और व्यापक तत्तो किस प्रकार से प्रभामित करते हैं ये हमने बिविन्य बिंदुओं के अधार पर जाना अभिस अध्याय के अंतरगै जो है आपको इन प्रसनों के उत्तर कापी में लि जाहिए तथा तीसरा प्रस्ण जो है ब्यावसायक बाता बनके अंतरगात उसके सुक्ष्म एवं ब्यापक तत्मों को